Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, जब भी आधार कार्ड की बात आती है तो हम स्पेशली आज बात कर रहे हैं न्यू एनरोलमेंट की, यानी कि अगर आप अपना नया आधार कार्ड बनवाना चाहते हैं तो कैसे आप बनवा सकते हैं, क्या प्रोसेस है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो दोस्तों, न्यू आधार कार्ड बनवाने के लिए क्या पूरा प्रोसेस ऑनलाइन हो सकता है या नहीं, या आपको फ्रेश एनरोलमेंट के लिए आधार कार्ड सेंटर जाना पड़ता है, तो ये दोनों क्वेश्चन आपके मन में हो सकता है। और आपने गूगल पर या यूट्यूब पर भी बहुत सारी जगह ऐसा भी देखा होगा कि आप घर बैठे ऑनलाइन आधार कार्ड बनाइए, तो कैसे बनता है, वो क्या प्रोसेस है, वो आपको इस वीडियो में बता देती हूँ। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप प्रोसेस शुरू करेंगे और उसके बाद आपका आधार कार्ड बनकर आपको ऑनलाइन ही दिखाई दे जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप किसी भी वीडियो पे कहीं पर भी देख लीजिए, चाहे कुछ भी किसी ने लिखा हो, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आप इस वेबसाइट से सिर्फ और सिर्फ नया आधार कार्ड बनवाने के लिए अपनी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर सकते हैं और आप क्या कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। और वो जब आप फॉर्म यहाँ पर फिल करेंगे, वो फॉर्म आपको लेकर जाना होगा आधार कार्ड सेंटर और वहां पे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपको जमा करवाने होंगे, या आप without document head of family या इंट्रोड्यूसर बेस्ड बनवा रहे हैं तो वो आपको जमा करवाने होंगे और उसके बेसिस पर ही आपका आधार कार्ड बनता है। तो एनी विच वेज किसी भी केस में आपको, चाहे आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं या आप डायरेक्टली आधार कार्ड सेंटर जाके बनवाइए या ऑनलाइन बनवाइए या ऑफलाइन, आपको आधार कार्ड सेंटर विजिट करना ही होता है। तो अगर आप ये सोच के ये वीडियो देख रहे हैं कि आधार कार्ड यहाँ पर ऑनलाइन बन जाएगा और आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो ये बिल्कुल गलत होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे माई आधार में सबसे पहले हम बात करते हैं आधार कार्ड जनरेशन की। तो आप यहाँ पर आधार एनरोलमेंट और आधार जनरेशन दो ऑप्शन यहाँ पर देख रहे हैं। अगर मैं क्लिक करूं आधार एनरोलमेंट पर, जो कि हमें करना है क्योंकि हमें आधार कार्ड जनरेट नहीं करना है, आधार एनरोलमेंट। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ ऑफलाइन प्रोसेस क्या है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं, उन सब चीजों पर नजर डाल लेते हैं, फिर उसके बाद देखेंगे कि आप ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो आधार एनरोलमेंट का जो प्रोसेस है आप यहाँ देख सकते हैं, आपको एनरोलमेंट सेंटर जाना होगा, एनरोलमेंट फॉर्म भरना होगा और अपने डेमोग्राफिक और बायोमेट्रिक डाटा कैप्चर करवाना होगा। और यही रीजन है कि आप आधार कार्ड ऑनलाइन नहीं बना सकते क्योंकि आपको बायोमेट्रिक डाटा कैप्चर करना होता है। आपको आइडेंटिटी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ आपको डॉक्यूमेंट्स देने होंगे और फिर आपको आधार कार्ड सेंटर से एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप मिलती है जिस पर कि आपका एनरोलमेंट आईडी होती है और उस एनरोलमेंट आईडी से आप अपने आधार कार्ड का स्टेटस चेक कर सकते हैं। और आधार कार्ड बनने के बाद आपका जो फिजिकल आधार कार्ड आता है उससे पहले आप अपना ई आधार कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो सारी चीजें देखते हैं, कितने पैसे लगेंगे, कहाँ जाना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो है वो अप्लाई हो सकते हैं, कंप्लीट इंफॉर्मेशन। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा।
यहाँ पर सबसे पहले तो है आधार कार्ड सेंटर जाना है। तो आधार जो एनरोलमेंट होगा वो दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। आप किसी भी ऑथराइज्ड आधार enrollment सेंटर जा सकते हैं, कहीं पर भी इंडिया में आप कहीं भी रहते हो और इंडिया में कहीं पर भी आप अपना आधार कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको देने होंगे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और proof of address document. Aadhaar enrolment कैसे पता चलेगा कहाँ है, तो उसके लिए आप सर्च कर सकते हैं आधार enrollment. ये वीडियो मैंने अलग से भी चैनल पर बनाई हुई है कि कैसे आप अपना नज़दीकी enrollment सेंटर या अपडेट सेंटर ढूंढ सकते हैं। तो आप यहाँ पर state wise, pin code wise या सर्च बॉक्स में आप सिर्फ एरिया टाइप करके अपना आधार कार्ड सेंटर सर्च कर सकते हैं। उसके बाद आपको यूआईडी एक्सेप्ट करता है, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है जिसमें कि आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और प्रूफ ऑफ एड्रेस देने होते हैं। तो वो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट हैं इसके लिए भी अलग से वीडियो है और आप यहाँ से भी पीडीएफ में से चेक कर सकते हैं, जो कि लास्ट अपडेट हुई थी 2020 में, उसके बाद कोई अपडेशन इसमें आधार की आधार की साइट से नहीं किया गया है। तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट हैं जो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, यानी कि प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी वो डॉक्यूमेंट होता है जिसमें आपका नाम होता है प्लस फोटो होता है। तो यहाँ पे टोटल आपको दिखाई दे रहे हैं बत्तीस जो डॉक्यूमेंट है वो आपको यहाँ पर दिखाए गए हैं। उसके बाद proof of relationship, proof of relationship की जरूरत तब पड़ती है जब आपके पास आईडी प्रूफ या एड्रेस प्रूफ नहीं है, तो आप प्रूफ ऑफ रिलेशन में हेड ऑफ फैमिली बेस्ड में ये डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं और अपना आधार कार्ड बनवा सकते हैं, जिसको कि हम बोलते हैं बिना डॉक्यूमेंट्स के आधार कार्ड बनवाना। डेट ऑफ बर्थ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए ये भी यहाँ पर दिखाई देंगे। इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट जो है आप यहाँ पर दिखा सकते हैं और उसके साथ ही आपका जो सर्टिफिकेट है और enrollment आधार सेंटर का वो भी यहाँ पर फिल किया हुआ है। तो यहाँ से इस तरीके से अपडेट के लिए ये फॉर्म भी यहाँ पर फिल करके दिखाया हुआ है। तो यहाँ पे ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं। उसके बाद फोटो आईडी आप दे देंगे, एड्रेस प्रूफ आप दे देंगे, वो आपको देना है कंप्लीट। फिर इन केस अगर आपके पास कोई कॉमन प्रूफ नहीं है तो उस केस में आप कोई भी फोटो इशूड हो गजेटेड ऑफिसर से, तहसीलदार से, वो सब डॉक्यूमेंट जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारा प्रोसेस मैंने बता दिया। हम सीधा आ जाते हैं आप डॉक्यूमेंट बेस्ड पर। आपके पास डॉक्यूमेंट बेस्ड होता है, यानी कि जब आपके पास आधार कार्ड, अपना एड्रेस प्रूफ, आईडी प्रूफ अपना खुद का है तो वो होता है document based. Head of family, जब अपनी हेड ऑफ फैमिली के डॉक्यूमेंट्स देकर आप अपना आधार कार्ड बना रहे हैं, और एक होता है इंट्रोड्यूसर बेस्ड। तो कौन कौन सी डिटेल्स होती हैं जो आपको देनी होती है आधार कार्ड बनवाने के लिए? सबसे पहले आपका नाम, जो कि आपके डॉक्यूमेंट से ही कैप्चर किया जाता है, आधार कार्ड से या फिर जो आपका एड्रेस सॉरी आईडी प्रूफ से और एड्रेस प्रूफ से। इसके अलावा जेंडर आपका लिखा जाता है आधार कार्ड पे, आपका एड्रेस लिखा जाता है, डेट ऑफ बर्थ आपकी होती है और मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जो कि कंप्लीटली ऑप्शनल होती है, लेकिन बेटर रहेगा कि अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी जब आप नया आधार कार्ड बनवा रहे हैं तभी आप अपना अपडेट करवा लें। इसके अलावा कुछ डेमोग्राफिक, कुछ बायोमेट्रिक डाटा होता है जो आपको देना होता है, जैसे कि आपका फोटो लगता है आधार कार्ड पर तो फोटोग्राफर होगा फेस का। इसके अलावा आपकी टेन की टेन फिंगरप्रिंट्स और टू आइरिस यानी कि आंखों का जो आइरिस होता है वो कैप्चर किया जाता है।
अगर इन केस आप अगर बच्चे का आधार कार्ड बनवा रहे हैं तो अगर बच्चा पाँच साल से कम का है तो बच्चे का आधार कार्ड में पेरेंट्स और गार्जियन नेम जो है वो चाहिए होता है और पेरेंट्स का आधार कार्ड चाहिए होता है। फर्स्ट प्रेफरेंस होती है मदर की, उसके बाद होती है फादर की प्रेफरेंस। बच्चे का फोटो लिया जाता है लेकिन बायोमेट्रिक नहीं लिया जाता है। जैसे ही बच्चा पाँच साल पार कर जाता है तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट जाके उसके बायोमेट्रिक अपडेट करवा सकते हो। वेटिंग टाइम अगर आधार कार्ड के लिए आपने अप्लाई किया है तो मैक्सिमम जो टाइम होता है वो आपका होता है तीन महीने नब्बे दिन में आपका आधार कार्ड बन के आता है। हालांकि वो जल्दी आ जाता है लेकिन ये मैक्सिमम टाइम है जो गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि आधार कार्ड के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, कैसे आप आधार कार्ड सेंटर पता कर सकते हैं और कौन-कौन सी डिटेल्स हैं जो आपको आधार कार्ड के लिए चाहिए। तो इस आधार से रिलेटेड एक ऐप भी है दोस्तों, एम आधार ऐप, जो आप अपने मोबाइल पर डाउनलोड करके कुछ इसी तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई देता है, तो वो भी आप यहाँ पर देखेंगे तो वो ऐप भी आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं और उससे भी आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएंगी। अब हम बात करते हैं online की। तो online जब हम बात कर रहे हैं आधार कार्ड को अप्लाई करने की, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि online आधार कार्ड में सिर्फ और सिर्फ आप क्या कर सकते हैं, online के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अपने डिटेल्स फिल करेंगे और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे करेंगे बुक एन अपॉइंटमेंट क्योंकि हमें online करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो बुक एन अपॉइंटमेंट है उसमें आप फ्रेश आधार एनरोलमेंट के लिए कर सकते हैं अपॉइंटमेंट बुक, साथ ही कोई अपडेट करवाना है उसके लिए तो कर ही कर सकते हैं, लेकिन न्यू आधार एनरोलमेंट के लिए भी यहाँ पर लिखा हुआ है। अब आपको क्या करना है, आधार यूआईडी जो भी आपके नज़दीक में जहां पर भी आपको करना है अप्लाई, वहां पर आप क्लिक कर देंगे तो जो भी आपके नज़दीकी है वहां पे आप जो है कर लीजिए क्लिक। उसके बाद आपको क्या करना है, प्रोसीड टू बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है और आपको कैप्चा फिल करना है और जनरेट ओटीपी पर आप क्लिक करेंगे आपके पास आ जाएगा एक ओटीपी और उसके बाद आपको क्या करना है, वेरीफाई करना है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं आधार एनरोलमेंट जो होता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। अगर आप मैंडेटरी बायोमेट्रिक अपडेट करवा रहे हैं बच्चे का वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। तो डिटेल्स फिल करते हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे, आधार अपडेट नहीं, हमें क्या करना है, न्यू आधार करना है, तो हम न्यू आधार पर क्लिक करके और यहाँ पर मोबाइल नंबर और डिटेल्स फिल कर लेते हैं। अगर आप यहाँ पर बाय चांस न्यू आधार पर क्लिक नहीं करते हैं तो भी कोई बात नहीं है, क्योंकि जनरेट ओटीपी जब आप करेंगे तो उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आपको क्या करना है, आधार अपडेट या न्यू आधार। जैसे ही मोबाइल नंबर वेरीफाई किया, इसके बाद आपके पास ये अपॉइंटमेंट डिटेल का विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेजिडेंट टाइप, अगर आप रेजिडेंट हैं इंडिया के तो यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया है जो बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट है, और अगर आप एनआरआई हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप एनआरआई पे भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अपॉइंटमेंट टाइम में ऑटोमेटिकली यहाँ पर एनरोलमेंट आ गया है। तो अगर आप बाय चांस भूल भी जाते हैं तो जब आप न्यू अपडेशन में करते हैं तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन मिलता है चेंज करने के लिए न्यू एनरोलमेंट। उसके बाद है एप्लीकेशन वेरिफिकेशन टाइप कि आप डॉक्यूमेंट बेस बनवा रहे हैं या हेड ऑफ फैमिली बेस बनवा रहे हैं, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया है। अगर आपके पास खुद का आईडी और एड्रेस प्रूफ है तो डॉक्यूमेंट बेस्ड होता है। अगर आप किसी और के डॉक्यूमेंट सपोर्टिंग में लगा रहे हैं तो आपका हेड ऑफ फैमिली बेस्ड हुआ।
ठीक है, तो उसके बाद आप बनवा रहे हैं डॉक्यूमेंट बेस, तो हमने यहाँ पे डॉक्यूमेंट बेस सेलेक्ट कर लिया। स्टेट में सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका स्टेट है वो आप यहाँ पर जो है वो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको सेलेक्ट करना है सिटी। सिटी के बाद आप आधार सेवा केंद्र कहाँ पर आप जा रहे हैं वो आपने सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको क्लिक कर देना है नेक्स्ट पर। नेक्स्ट पर क्लिक आपने जैसे ही करेंगे उसके बाद आपके पास आ गया आपका full name, date of birth, name proof आप क्या दे रहे हैं। तो यहाँ पर आपने सबसे पहले अपना फुल नेम डालना है। उसके बाद आप यहाँ पर अपनी date of birth G G M M Y Y Y Y की फॉर्मेट में डालेंगे। उसके बाद नेम ऑफ जो प्रूफ है, नेम प्रूफ में जो ये डॉक्यूमेंट्स हैं इनमें से जो भी डॉक्यूमेंट्स आप दे रहे हैं वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए आप डीएल दे रहे हैं तो मैंने डीएल सेलेक्ट किया है। डेट ऑफ बर्थ का जो प्रूफ है वो आप क्या दे रहे हैं तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे मान लीजिए पैन कार्ड, तो मैंने वो सेलेक्ट कर लिया है। जेंडर फिर आप अपना सेलेक्ट करेंगे। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालनी है जो कि कंप्लीटली ऑप्शनल है। जहां जहां ये रेड मार्क है वो डिटेल्स आपको फिल करनी अनिवार्य रहेगी और जहां जहां पर ये नहीं है वहां डिटेल्स ऑप्शनल है, लेकिन बेटर होगा कि आप फिल कर लें। उसके बाद आपको अपनी एड्रेस डिटेल फिल करनी है, पिन कोड डालेंगे, विलेज कोड डालेंगे, पोस्ट ऑफिस, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो है वो आ जाएगा। सीईओ, यहाँ पर हाउस बिल्डिंग नंबर, स्टेट, सारी चीजें आप डालेंगे यहाँ पर और उसके बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरीके से डिटेल फिल करने के बाद टाइम स्लॉट डिटेल्स आ जाएंगे, यानी कि सेलेक्ट टाइम स्लॉट इस तरीके से आपके पास ऑप्शन आ गया है। आप यहाँ पर टाइम स्लॉट जो है जो भी अवेलेबल है उसमें आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए कि मुझे सुबह सुबह का ही चाहिए टाइम स्लॉट और वो मिल नहीं रहा है, तो जैसे कि आप आज कर रहे हैं तो आप कल का यहाँ पर देखेंगे कि सारे के सारे स्लॉट जो हैं वो अवेलेबल हैं। जिस भी स्लॉट में आपको जाना है वो स्लॉट आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे नेक्स्ट पर। नेक्स्ट पर जैसे ही आपने यहाँ पर क्लिक किया तो आपके पास दिखा देगा अपॉइंटमेंट टाइप में एनरोलमेंट, आधार सेवा केंद्र आप किस सेवा केंद्र जा रहे हैं, वेरिफिकेशन टाइप क्या रहेगी, डॉक्यूमेंट्स है, head of family base, time slot आपने क्या सेलेक्ट किया है, डेट क्या है और आपकी personal details, name, age, date of birth, email ID, OTP, mobile number, address, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगी। उसके बाद आपको कर देना है सबमिट पर क्लिक। सबमिट पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास एक फॉर्म आ जाएगा सामने ओपन होकर आपको एप्लीकेशन नंबर भी मिल जाएगा। उसके साथ आपको डॉक्यूमेंट्स जो भी आपने बोला है कि ये ये डॉक्यूमेंट सपोर्टिंग में मैं देने वाला हूँ या देने वाली हूँ, वो डॉक्यूमेंट्स लेकर आपको जाना होगा नजदीकी आधार कार्ड सेंटर, जहां पे आपने ये एनरोलमेंट जो है, अपॉइंटमेंट जो है वो बुक की है। तो ये थी दोस्तों अपडेट की क्रिया या न्यू एनरोलमेंट की आप प्रोसेस जो है कि कैसे आप ऑफलाइन बना सकते हैं, डायरेक्टली जाकर बना सकते हैं और फॉर्म कैसे भरना है वो भी मैंने आपको बता दिया, फॉर्म कौन सा भरना है, फॉर्म को कैसे भरना है, ये वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, वो आप जाकर देख सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म मैंने आपको यहाँ पर फिल करके बता दिया है, तो इस तरीके से आपका ऑनलाइन बनता है। तो ये मैंने आपको पहले ही जैसा कि क्लियर किया था कि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप यहाँ पे ऑनलाइन बनाएंगे तो आपको लास्ट में आधार कार्ड अपना मिल ही जाएगा।
आपको जाके जाना होगा नज़दीकी आधार सेंटर, क्योंकि वहाँ पर आपको बायोमेट्रिक और डेमोग्राफिक डिटेल्स जो आपने यहाँ पर फिल की हैं वो आपकी वहाँ पर अपडेट हो जाएंगी। तो ये था पूरा प्रोसेस। इसी तरीके की और वीडियोस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और इसके अलावा भी अगर आपके पास आधार कार्ड से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो वो भी आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care.